नमस्कार सभी को, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। मैं डॉक्टर अखिलेश कुमार सिंह आज purpose of rabbit farming, rabbit farming के क्या उद्देश्य हैं, इससे क्या लाभ होते हैं, इसके विषय में हम आपसे डिस्कस करेंगे। खरगोश के मांस को सफ़ेद मांस के बजाय पर्ली मीट या मोती का मांस कहते हैं। और खरगोश के मांस में वसा और cholestrol बहुत कम होता है, इसलिए हृदय रोगी इसका प्रयोग कर सकते हैं और यह उनके लिए बहुत ही लाभदायक होता है। खरगोश से ऊन भी प्राप्त होता है और खरगोश से चमड़ा भी प्राप्त होता है और खाद भी मिलता है और खिलौने और जो है इत्यादि चीज़ें भी बनाई जा सकती है। खरगोश एक फार्म जानवर है जो कि 10 से 15 टाइम्स और इससे अधिक अपने वज़न से एक साल में बच्चे के माध्यम से मांस पैदा करता है। बहुत से बच्चे पैदा करने के कारण मांस की पूर्ति करने में यह मदद करता है, जो कि चिकन और मटन से डिमांड की पूर्ति नहीं हो पाती है। तो यह जो है Rabbit Farming के माध्यम से उसकी पूर्ति बहुत आसानी से की जा सकती है। तो इस में जो है हम यह देखते हैं कि इसमें ये हरी पत्तियाँ पौधों की और सब्जी की अधिक खाते हैं और जो है कंसंट्रेट भी।
खरगोश पैदा करता है हाई क्लास प्रोटीन मांस, विशेषतः लीन मीट, फैट कम मात्रा में और cholestrol भी कम होता है और ऊल साथ में इनके जो है ऊल भी मिलते हैं। खरगोश मांस के साथ कोई सामाजिक कुरीतियाँ नहीं हैं, जैसे कि सोशल टैबू, पिग जो है मुस्लिम नहीं खाता है, ये सोशल टैबू हुआ। और काऊ जो है हिंदू नहीं खाते हैं क्योंकि वो गौ माता मानते हैं, जबकि खरगोश के साथ ऐसी कोई जो है बंधन नहीं है, इसलिए खरगोश सभी कम्युनिटी को एक्सेप्टेबल है। अब इसके लाभ में हम कुछ और पॉइंट बताएंगे, जैसे कम लागत में प्रबंधन, एक घर बन जाता है इनका Rabbit Farming का, और बहुत ही अधिक क्षमता होती है मांस पैदा करने की और भोजन को मांस में परिवर्तित की भी क्षमता अधिक होती है और गेस्टेशन पीरियड बहुत ही कम होता है और मात्रा औसत इकतीस दिन मतलब इनकी जो है मात्र इकतीस दिन है और दो के जी वज़न मात्र आठ सप्ताह में पैदा कर लेते हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और आप लोगों का आशीर्वाद हमें निरंतर प्राप्त हो रहा है, इसलिए हम यह वीडियो बना पा रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।